Sunny Deol की blockbuster film Gadar 2 शुक्रवार यानी 11 अगस्त को सिनेमा घरों में रिलीज हो गई है। इस film ने ओपनिंग डे पर ही बम्पर कमाई की है। ऐसे में अब सनी देओल और अमीषा gadar 2 की सक्सेस एंजॉय कर रहे हैं। एक बार फिर से इस मूवी को लेकर फैंस की दीवानगी बस देखते ही बन रही है। मूवी के कई एक्शन सीन्स दर्शकों का दिल जीत रहे हैं। महज दो दिनों में ही इस film ने 83 करोड़ की कमाई कर गदर मचा दिया है। वहीं अब सनी देओल का पहली बार मूवी और इसके कलेक्शन को लेकर रिएक्शन सामने आया है। सनी देओल इन दिनों अपनी film के सक्सेस से फूले नहीं समा रहे हैं। हाल ही में टाइम्स नाउ से हुई बातचीत में सनी ने मूवी को लेकर अपने दिल की बात कही। सनी ने अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हुए कहा, वाकई में मैं बहुत खुश हूं। जब हमने gadar 2 बनाने के बारे में सोचा था, उस वक्त हमें इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि दर्शकों का इतना प्यार मिलेगा। गदर को आए आप देखिए, दो पीढ़ियां गुजर गईं, लेकिन लोगों का प्यार कम नहीं हुआ। दर्शकों ने जितना पहली film को पसंद किया था, उतना ही दूसरी को भी कर रहे हैं। मैं काफी हैरान हूं और खुश भी। Film इंडस्ट्री को बनाए रखने के लिए हमें कुछ हिट फिल्मों की जरूरत है। सनी से इस दौरान जब उनकी उम्र को लेकर सवाल किया गया, तब उन्होंने कहा, मुझे नहीं पता। मैं इस बारे में नहीं सोचता कि मेरी उम्र कितनी है। मैं हमेशा ही अपनी उम्र की परवाह किए बिना ही बस काम करता गया पूरी ताकत के साथ, और इसी का ही शायद नतीजा है कि आज भी लोग मुझे इतना प्यार करते हैं। Gadar 2 के box office collection की बात करें तो महज दो दिनों में इस मूवी ने 83 करोड़ की कमाई कर ली है। पहले दिन जहां इसने 40 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया था, वहीं दूसरे दिन film ने 43 करोड़ का आंकड़ा पार किया है और अभी मंडे तक film ने 173 करोड़ की कमाई कर ली है। ट्यूसडे को film 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर लेगी। इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। जल्द मिलेंगे कुछ और सिनेमा की बातों के साथ।